नमस्कार दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट ने आज एक बार फिर से ईडी को जोरदार तरीके से फटकार लगाया। साथ ही सुप्रीम कोर्ट ने मनी लॉन्ड्रिंग मामले में ईडी को झटका भी दिया है। उसमें कहा गया है कि लोक सेवकों के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग मामले में मुकदमा चलाने के लिए सरकार से पूर्व अनुमति लेना जरूरी है। तेलंगाना के दो अधिकारियों के खिलाफ ईडी की कार्रवाई के मामले में सुप्रीम कोर्ट का यह फैसला आज आया है, जहां पर शीर्ष अदालत ने फैसला देते समय कहा है कि सीआरपीसी की धारा 197 वन की तरह ही पीएमएल के तहत ईडी द्वारा दायर अभियोजन की शिकायत यानी कि चार्जशीट का संज्ञान लेने के लिए मंजूरी लेना ट्रायल कोर्ट के लिए अनिवार्य है। जस्टिस ओका और जस्टिस मसीह ने यह फैसला दिया है। अब तक ईडी द्वारा दायर सभी चार्जशीट अभियोजन मंजूरी के बिना है और कई मामलों में ट्रायल कोर्ट में उन चार्जशीट का संज्ञान लिया है। इस फैसले का अब परिणाम ये होगा कि ईडी की इन कार्रवाइयों को चुनौती दी जाएगी। बहरहाल सुप्रीम कोर्ट ने बुधवार को ये माना है कि आपराधिक प्रक्रिया संहिता यानी कि सीआरपीसी की धारा 197 वन जो लोक सेवा के खिलाफ अपराध का संज्ञान लेने के लिए सरकार से पहले मंजूरी लेना अनिवार्य करती है, वो मनी लॉन्ड्रिंग यानी कि पीएमएल के मामले में भी लागू होती है। द इंडियन एक्सप्रेस की रिपोर्ट के अनुसार अगर बात की जाए दोस्तों, तो कहते हुए जस्टिस एस ए ओका और अगस्टीन जॉर्ज मसीह की पीठ ने तेलंगाना उच्च न्यायालय के फैसले को बरकरार रखा है। इसने आईएएस अधिकारी विभू प्रसाद आचार्य और आदित्यनाथ दास के खिलाफ शिकायत का संज्ञान लेते हुए एक ट्रायल कोर्ट के आदेश को खारिज कर दिया है। आंध्र प्रदेश के पूर्व सीएम जगन मोहन रेड्डी के साथ ही दोनों अधिकारियों को भी आरोपी बनाया गया था। ट्रायल कोर्ट के आदेश को तेलंगाना हाई कोर्ट में चुनौती दी गई तो हाई कोर्ट ने ईडी के खिलाफ फैसला दिया था। हाई कोर्ट के इसी फैसले के खिलाफ ईडी ने चुनौती देने वाली अपील सुप्रीम कोर्ट में दाखिल की थी। ईडी ने कहा था कि आचार्य सीआरपीसी की धारा 197 एक के तहत एक लोक सेवक नहीं थे, क्योंकि आ, उनका कहना था कि आ, ये नहीं कहा जा सकता है कि उक्त पद को धारण करते समय वो पद से हटाने योग्य नहीं थे। ईडी ने यह भी कहा है कि पीएमएल की धारा 71 के मद्देनजर इसके प्रावधानों का सीआरपीसी सहित अन्य कानून के प्रावधानों पर अधिक तरजीह मिलती है, लेकिन अदालत इस बात से सहमत नहीं हुई कि धारा नाइनटीन वन नाइन्टी सेवन ए के तहत दोनों सिविल सेवक नहीं हैं। अदालत के फैसले में ये कहा गया है साफ-साफ कि कुछ शर्तों के बिना पीएमएल की धारा पैंसठ में पीएमएल के तहत सभी कार्रवाई पर सीआरपीसी के प्रावधान लागू होते हैं। अदालत ने यह भी कहा कि हमने पीएमएल के प्रावधानों को ध्यान से देखा है, हम नहीं पाते हैं कि इसमें कोई प्रावधान है जो सीआरपीसी की धारा 197 ए के प्रावधानों के साथ असंगत है। सीआरपीसी की धारा 197 वन के प्रावधानों को ध्यान में रखते हुए इसके मकसद को तब तक बाहर नहीं किया जा सकता है जब तक कि पीएमएल में कोई प्रावधान ना हो जो कि धारा 197 वन के तहत असंगत है। ऐसा कोई प्रावधान हमें नहीं बताया गया है। इसके लिए हम मानते हैं कि सीआरपीसी की धारा 197 वन के प्रावधान पीएमएल की धारा चौवालीस एक बी के तहत एक शिकायत पर लागू होता है। आप सभी को पता है दोस्तों कि ईडी की कार्रवाई को लेकर अक्सर सवालात खड़े होते हैं। कहा जाता है कि ईडी निष्पक्षता के साथ काम नहीं करती है। विपक्षी दलों के लोग तो हर बार ईडी का नाम लेकर कहते हैं कि मोदी सरकार के अंडर ये काम करती है, मोदी सरकार के इशारों पर ये काम करते हैं। लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट ने ईडी की कार्रवाई पर जो झटका दिया है, शायद ईडी को लेकर जो सवाल खड़े लोगों के मन में हो रहे थे कि निष्पक्षता वाला काम ईडी के जरिए नहीं की जाती है, वो कहीं ना कहीं सही ऐसा माना जा रहा है। ये मेरे ओपिनियन नहीं है, लोगों के ओपिनियन है। वो कह रहे हैं कि जो ईडी के जरिए की जा रही थी वो काम सुप्रीम कोर्ट ने भी अब फटकार लगाते हुए ईडी की तमाम मनमानी को रोक दिया है। ईडी को जोरदार तरीके का झटका सुप्रीम कोर्ट के जरिए जस्टिस ने दिया है। दोस्तों, इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या प्रतिक्रिया है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों।